हमारी कोई ब्रांच नहीं है, हमारी कोई शाखा नहीं है। अरे भाई शर्म आनी चाहिए तुम्हें। सी एंड एफ होता है, सुपर स्टॉकिस्ट होता है, सेल्स डिपो होता है, बहुत सारे तरीके हैं जिससे business को डेवलप किया जा सकता है। आप कहोगे ना छोटी सी स्वीट शॉप है जी, हम क्या कर सकते हैं। अरे छोटे लेवल पर भी फ्रेंचाइजी बिकती है कि खाली दिमाग शैतान का घर। ये किन लोगों के लिए? जो बदमाश कैटेगरी के हैं। तो ऐसे व्यक्ति का तो जीवन में कभी भी तरक्की होना संभव ही नहीं है। दोस्तों आज जो बात मैं आपको बताने वाला हूँ ना, वो हो सकता है बहुत कड़वी हो। अगर आप कड़वी बात सुनने के लिए तैयार है ना, तभी इस वीडियो को ध्यान से देखना। हो सकता है किसी के दिल में चुभ जाए। अगर चुभाने के लिए आप तैयार है ना कि मेरे दिल में वो बात चुभ जाए, तो आप इस वीडियो को देखना, वरना इसको अभी स्किप कर देना। फाइन। लोग सोचते हैं ना कि मुझे ये काम आता है मैं इसी में पैसा कमा सकता हूँ, मुझे वो काम आता है मैं उसी में पैसा कमा सकता हूँ। काम वही करना चाहिए जो खुद आना चाहिए, दूसरे के कंधे पर रखकर बंदूक नहीं चलानी चाहिए। यार ये सब ना डायलॉग बाजी है। मैं आपको रियल इंसिडेंट बताता हूँ, मेरे एक दोस्त की कहानी बताता हूँ। दोस्त का मैं नाम नहीं लूँगा क्योंकि आज वो मेरे वीडियोस देखता है और मुझे हमेशा एक सेलिब्रिटी की तरह ट्रीट करता है। लेकिन एक टाइम था जब हम एक साथ घूमते थे, आते थे, जाते थे, कभी कहीं खड़े होकर हमने कुछ फास्ट फूड खा लिया, कभी कुछ खा लिया, कभी कुछ खा लिया, शाम को घूमने चले जाते थे। तो क्या था, जब मैंने अपना करियर शुरू किया ना, तो मैं ट्यूशन पढ़ाता था। मेरा सबसे पहला जो फेवरेट सब्जेक्ट था वो था अकाउंट्स। मैं अकाउंट्स की ट्यूशन पढ़ाता था और वो जो मेरा दोस्त था वो इंग्लिश पढ़ाता था। अब देखो यहीं से ना, देखो दोनों टीचर हैं, एक बराबर योग्यता है, एक बराबर काबिलियत है, सब्जेक्ट अलग है, क्लासेस सेम है। तो उसके अंदर ना हमेशा ये रहता था कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा बैच पढ़ाऊंगा, ज़्यादा से ज़्यादा बैच पढ़ाऊंगा। मेरे अंदर हमेशा ये रहता था कि यार अकाउंट्स का सब्जेक्ट मैं पढ़ा रहा हूँ, पर मेरे पास जो टाइम है वो लिमिटेड है, आठ घंटे, नौ घंटे, मैक्सिमम दस घंटे मैं पढ़ा लूँगा। अरे पढ़ा तो मैं बारह घंटे भी लूँगा, कोई पढ़ने के लिए तैयार हो, मतलब रात के एक बजे भी ट्यूशन पढ़ा लूँगा। लेकिन वो कहता रहा नहीं मैं यार अपने ट्यूशन में ना अपने सब्जेक्ट से फेमस होऊंगा। धीरे धीरे मेरे कोचिंग में बाकी सब्जेक्ट के स्टूडेंट्स आने लग गए, कोई अकाउंट्स के अलावा इकोनॉमिक्स, मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, जबकि मैं कॉमर्स स्टूडेंट था। तो मेरा दोस्त कहता रहा नहीं यार मैं तो इंग्लिश के नाम से ही फेमस होऊंगा। ध्यान रखिएगा, जब आप पूरा एफर्ट करते हैं ना तो आपको हंड्रेड परसेंट इनकम आती है, लेकिन वो हंड्रेड परसेंट इनकम केवल उतनी होती है जितना आप एफर्ट कर सकते हैं। और मुझे क्या आता था, जो सब्जेक्ट मैं पढ़ाता हूँ उसका तो हंड्रेड परसेंट आता था, और बाकी सब्जेक्ट जो मेरे यहाँ पर मेरे टीचर्स पढ़ाते थे उनका मुझे टेन परसेंट रॉयल्टी आता था, कमीशन भी कह सकते हैं आप, है ना, या प्रॉफिट शेयरिंग भी कह सकते हैं। एक समय ऐसा आया मेरे पास बीस टीचर हो गए। कहने का मतलब अगर मैं खुद पढ़ा रहा हूँ तो मेरी योग्यता से मुझे मिल रहे हैं हंड्रेड परसेंट, लेकिन मेरे पास बीस टीचर वर्किंग हैं तो सबका दस दस परसेंट मिलाकर मेरे पास आता रहा टू हंड्रेड परसेंट। तो मुझे समझ में आया कि यार अगर आगे बढ़ना है ना लाइफ में तो लोगों के समय को खरीदना सीखो। और मैं उसको कहता था कि यार भाई मेरी बात सुन, मैं नाम यहाँ नहीं ले रहा हूँ क्योंकि वो वीडियो देखता है। तो मैंने उससे कहता था कि यार ये खाली एक सब्जेक्ट के पीछे मत भाग, बाकी मल्टीपल सब्जेक्ट्स को ले, और इंग्लिश भी अगर पढ़ाता है ना यार तो इंग्लिश के और टीचर रखना शुरू कर। तो उसको लगा यार मुझसे अच्छी इंग्लिश कौन पढ़ाता होगा। तो मैं एक बात यहाँ कहना चाहता हूँ, उस समय पर भी ना अगर उसको लगता था कि मेरे पढ़ाए हुए स्टूडेंट टॉपर आते हैं, तो पूरे दिल्ली एनसीआर में दो लाख स्टूडेंट सीबीएसई में बैठते थे, जिनमें से कम से कम दस हज़ार स्टूडेंट टॉपर होते थे, मतलब जिनके हाईएस्ट मार्क्स आए हुए हैं ninety plus, ninety five plus, ninety nine plus. तो वो सबको तो पढ़ाता नहीं था, तो कोई ना कोई बेस्ट टीचर तो होगा। ज़रूरत है उस बेस्ट व्यक्ति को अपनी टीम में लेने की। तो मुझे तो ये बात समझ में आ गई थी। अब ये बात रही कि आप अगर business में ये बात समझ जाए ना कि दूसरे की काबिलियत को खरीद कर अपनी काबिलियत में जोड़ दो, तो आपकी इनकम मल्टीपल लेवल से ग्रोथ होना शुरू हो जाएगी। अर्ली स्टेज पर ही ना मुझे समझ में आ गया कि भाई business अगर करना है, कोचिंग इंस्टीट्यूट करना है या कोई भी काम करना है, उसमें आपके वर्किंग हैंड्स आने चाहिए, आपके पास फ्रेंचाइजी आने चाहिए, डीलर आने चाहिए, डिस्ट्रीब्यूटर आने चाहिए, ताकि आपका काम आगे बढ़े। तो धीरे धीरे मैं तो एक कोचिंग से दो कोचिंग, दो से तीन, तीन से चार, चार से पाँच करता गया। और वो पूछता रहा यार ऐसा कैसे कर रहा है, तो मैं उसको गाइड करता था। कहते हैं ना कि भाई फ्री की चीज़ जो होती है ना उसको लोग स्वीकार नहीं करते, तो मैं उसको फ्री में बताता था। आज उसी बात की कंसल्टिंग के हम लोग लाखों रुपए चार्ज करते हैं। मैं उसको बताता था कि यार ये सारा सिस्टम डेवलप कर, सारा सिलेबस जो मुंह ज़बानी पढ़ाता है, इसकी बुक्स बना, इसके नोट्स बना, इसका कंटेंट बना। आज के टाइम पर तो कोचिंग टीचर वीडियोस बनाकर पैसा कमा रहे हैं, तो उस टाइम पर ऐसा नहीं था। उस समय कहते रहे भाई नोट्स बनाओ, टीचर के हैंड रिटन नोट्स होंगे तो स्टूडेंट ज़्यादा लाइक करेंगे। तो जो व्यक्ति अपने business को सिस्टमेटिक कर लेगा ना, वो लाइफ में आगे बढ़ेगा। आज भी मेरा वही दोस्त अपनी वही, उस समय पर उसके पास आ, बड़ी बड़ी फेमस बाइक थी, वो यामा की फेमस थी, आर एक्स हंड्रेड उसने खरीदी थी। जिस समय पर उसने आर एक्स हंड्रेड खरीदी थी ना अपनी इनकम से, उस टाइम पर मैंने उस इनकम से, उतनी इनकम मेरे पास भी थी, लेकिन मैंने आर एक्स हंड्रेड नहीं खरीदी थी। मैंने अपने एक, अपना एक नया सेंटर बनाया था, नई यूनिट बनाई थी। और जब इस यूनिट से इनकम आई तो उस यूनिट की इनकम और पहली इनकम और इंसेंटिव इनकम से मैंने सीधा कार खरीदी थी। तो फ्रेंड्स ये डिपेंड करता है कि आप अपने business में सही समय पर कैसे इन्वेस्ट करते हैं। दूसरा, कई बार मैं बिजनेस ओनर को देखता हूं कि भाई उनकी शॉप के बाहर लिखा होता है ई एस टी डी 1960, 1960 से शॉप वहां पर स्थापित है, एस्टेब्लिश है, और नीचे एक बड़ी खतरनाक लाइन लिखी होती है जिसको बड़े गर्व से लिखते हैं, हमारी कोई ब्रांच नहीं है, हमारी कोई शाखा नहीं है। अरे भाई शर्म आनी चाहिए तुम्हें कि 1960 से आप व्यापार कर रहे हो, आपने अपने business को सिस्टमेटिक तरीके से डेवलप नहीं किया, ऐसा सिस्टम डेवलप नहीं किया कि आपकी मल्टीपल शाखाएं हो जाएं, और फिर आप कहते हो गल्ले की चाबी मेरे पास रहती है, दुकान का शटर भी मैं खुलवाता हूँ, शाम को क्लोज भी मैं करता हूँ। तो ऐसे व्यक्ति का तो जीवन में कभी भी तरक्की होना संभव ही नहीं है। ज़रूरत क्या है? ज़रूरत है business के सिस्टम को अडेप्ट करने की। आप देखो छोटे-छोटे बिजनेसेस हैं जिन्होंने सिस्टमेटिक तरीके से अपने काम को डेवलप कर लिया है, है ना। और डेवलप करने के बाद, जैसे मैं एक एग्जांपल आपको दे देता हूँ, लेंस कार्ट जो है वो क्या है? चश्मे की शॉप है। अब एक चश्मा, चश्मे की शॉप एक व्यक्ति ने खोली हुई है, उसको लगता है यार मैं नहीं होऊंगा तो मेरे चश्मे बढ़िया नहीं बिक पाएंगे। लेकिन लेंस कार्ट ने क्या किया? लेंस कार्ट ने चश्मे को खरीदने से लेकर बेचने तक का एक सिस्टम बनाया, एक प्राइस रेंज बनाई, राइट तरीके से मार्केटिंग की, business का प्रपोजल बनाया, भाई कितनी इन्वेस्टमेंट लगेगी, कितना एरिया रिक्वायरमेंट है, और रेकरिंग रेवेन्यू क्या होगा, सेल्स का वॉल्यूम कैसे आएगा, प्रॉफिटेबिलिटी क्या होगी, प्रॉफिट शेयरिंग क्या होगी, कॉस्ट ऑफ मटेरियल क्या होगी, हर एक चीज़ को डॉक्यूमेंट कर दिया ना। जब डॉक्यूमेंट किया तो business का एक प्लान बन गया। प्रॉब्लम सबसे बड़ी एक स्मॉल बिजनेस ओनर के अंदर यही है, वो ये सोचता है कि नहीं मेरा business मैं ही संभालूंगा, इस सीक्रेट किसी से शेयर नहीं करूंगा। अरे मेरे भाई, जो सीक्रेट आप दबाए बैठे हैं ना, आपसे ज़्यादा आप ही की इंडस्ट्री में कामयाब हज़ारों लोग पहले से उस बढ़िया से बढ़िया सीक्रेट का इस्तेमाल करके business डेवलप कर रहे हैं। आप तो केवल एक भ्रम में जी रहे हैं कि भाई ये जो रेसिपी है, ये जो तरीका है, ये जो मेथड है, ये मेरा सीक्रेट है, इससे मैंने सफलता हासिल की है। तो ध्यान रखना, मार्केट में एक बार चारों तरफ नज़र घुमाना और आप देखोगे कि आपसे कम योग्यता वाले, आपसे कम काबिलियत वाले, आपसे कम पैसे वाले लोग आपसे कई गुना आगे बढ़ गए। क्यों? क्योंकि उन्होंने अपने business को सिस्टमेटिक तरीके से डेवलप कर लिया, अपने business का पूरा प्लान बनाया, परचेजिंग का प्लान, सेल्स का प्लान, मार्केटिंग का प्लान, रिक्रूटमेंट का प्लान, टीम की ट्रेनिंग का प्लान, सब कुछ सिस्टमेटिक तरीके से किया और फिर बाद में business मॉडल बढ़ाना शुरू कर दिया। और देखो आजकल हो क्या रहा है, आजकल यंगस्टर आ रहे हैं, business का प्लान बनाते हैं, प्रपोजल बनाते हैं, बिना किसी business के, सिर्फ बिजनेस आइडिया पर स्टार्टअप फंडिंग लेकर आ जाते हैं और उनका business यूनिकॉर्न कंपनी बन जाता है। तो भाई सब कुछ संभव है, बशर्ते आपको ये पता होना चाहिए कि मुझे सिस्टमेटिक तरीके से कैसे काम करना है। और आज मेरे पास मल्टीपल कार्स हैं। मेरे बेटे का भी दो तीन दिन पहले बर्थडे था, उसको बर्थडे पर मैंने थार, महिंद्रा थार गिफ्ट की है। अठारह साल का वो है, उसका ड्राइविंग लाइसेंस बनवाया है और उसको थार गिफ्ट की है। तो वो आज भी अपनी बाइक पर चल रहा है मेरा दोस्त। बस अंतर क्या, उस टाइम पे आर एक्स हंड्रेड थी, आज उसके पास में पल्सर बाइक है, है ना, और वो पल्सर लेकर ही बहुत खुश है। और यार किसी टाइम पर आर एक्स हंड्रेड चलाते थे, आज तो मेरे पास पल्सर बाइक है, पुश स्टार्ट बटन है। ऐसे तो पता नहीं मेरे कितने ऐसे मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव हैं, मेरे स्टाफ के लोग हैं जिन पे एन एक्स वन है, किसी पे वैगनार है, किसी पे ऑल्टो है, किसी पे सेंट्रो है, किसी पे होंडा सिटी है, किसी पे और बढ़िया कार भी है लग्जरी। तो भाई ये डिपेंड करता है कि आपका business को लेकर माइंडसेट क्या है। अगर माइंडसेट बेहतर है ना तो आप किसी भी इंडस्ट्री में तरक्की कर सकते हैं। अरे लाहौर वो होरी पान वाला, होरी पान, आप कोई कहेगा यार पान की दुकान में कैसे काम हो सकता है सिस्टमेटिक। होरी पान वाले ने पान की खेती करने के बाद अपने पान को डेवलप किया, अपने पान का टेस्ट, प्रेफरेंस और राइट तरीके से आउटलेट बनाया, उसका पूरा बिजनेस प्रपोजल बनाया, बिजनेस सिस्टम बनाया और फ्रेंचाइजी आउटलेट करने लगा। आज होरी पान के पूरे इंडिया क्या पूरे वर्ल्ड में पान सप्लाई होते हैं और फ्रेंचाइजी है। वाजीवा इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, बिट्टू टिक्की वाला इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, है ना, हल्दीराम इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, गुलाब स्वीट्स इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। तो आप कहोगे ना छोटी सी स्वीट शॉप है जी, हम क्या कर सकते हैं। अरे छोटे लेवल पर भी फ्रेंचाइजी बिकती हैं। अबेकस क्लासेस तो बहुत छोटा काम है ना, दस बाई दस का रूम चाहिए, एक वो लेडी है, वो खुद ही टीचर है और खुद अबेकस क्लासेस में बच्चों को मैथमेटिक्स सिखाती हैं, अबेकस से आने वाला ज्ञान सिखाती हैं। तो किसी कंपनी ने अबेकस क्लासेस का ही सिस्टम बना दिया कि दस बाई दस का रूम चाहिए, इतना इन्वेस्टमेंट चाहिए, इतनी फ्रेंचाइजी फीस है, इतना एडमिशन्स आएगा, ये मार्केटिंग करेंगे। तो अबेकस क्लासेस जैसा business भी franchise model पर डेवलप हो गया। और आपको जानकर हैरानी होगी कि ऐसे ऐसे business हैं, ऐसे ऐसे ब्रांड्स हैं जिन्होंने अपने business को जब सिस्टमेटिक किया तो उनका business बहुत तेजी से बढ़ने लगा। बशर्ते आपका माइंडसेट क्या कहता है। अगर आपके माइंड में एक बार भी आता है ना कि मुझे अपने business को सिस्टमेटिक करना है, और जरूरी नहीं कि हर business में फ्रेंचाइजी हो, फ्रेंचाइज सिस्टम भी होता है, ठीक वैसे डीलरशिप सिस्टम होता है, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होता है, सी एंड एफ होता है, सुपर स्टॉकिस्ट होता है, सेल्स डिपो होता है, बहुत सारे तरीके हैं जिससे business को डेवलप किया जा सकता है। ज़रूरत है तो केवल और केवल अपने business को सिस्टमेटिक तरीके से डेवलप करने की, और उसके लिए चाहिए राइट कंसल्टेंट। क्योंकि गुरु चाणक्य ने एक बात कही थी बहुत बढ़िया कि यदि सारा जीवन अनुभव करके सीखने पर लगा दोगे ना तो एक जीवन कम पड़ जाएगा। जरूरत क्या है, हर व्यक्ति जिसकी जिस काम में योग्यता है, काबिलियत है, अनुभव है, उसको हायर करो, उसको उसकी कीमत दो और बदले में उससे उसका ज्ञान रिसीव कर लो जो उसने अनेकों वर्षों में कमाया है। ये राइट तरीका है। और कुछ लोग एक सवाल और करते हैं यार, मैंने बहुत लोगों को ये कहते हुए सुना है, हमारा अपना खुद का कोई प्रोडक्ट नहीं है, हमारा खुद का कोई ऐसा ब्रांड नहीं है। अरे प्रोडक्ट बेशक आपका अपना ना हो, आप मल्टीपल प्रोडक्ट्स, मल्टी ब्रांड्स के प्रोडक्ट से भी आउटलेट बना सकते हैं। बहुत से एग्जाम्पल हैं यार, आप ही के इलाके में आप विजय सेल्स देख लो, आप क्रोमा स्टोर देख लो, अब विजय सेल्स है, क्रोमा है, है ना, रिलायंस स्टोर है, तो यहाँ पर क्या उनके प्रोडक्ट्स हैं? उनके पास हज़ारों प्रोडक्ट्स हैं, सैमसंग है, एप्पल है, वीवो है, पैनासोनिक है, नोकिया है, और हज़ारों ऐसे ब्रांड्स हैं। और वो क्या कर रहे हैं? वो मल्टीपल ब्रांड सेल कर रहे हैं, लेकिन उनके business का सिस्टम बना हुआ है। तो विजय सेल्स के फ्रेंचाइजी हैं, सरगम इलेक्ट्रॉनिक्स के फ्रेंचाइजी हैं। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं दोस्तों। कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि प्रोडक्ट आपका है या नहीं। कुछ लोग यही सोचते रहते हैं यार मेरा प्रोडक्ट तो है नहीं, तो मेरी मार्केट में कोई यूनिकनेस नहीं है, मेरी कोई यूएसपी नहीं है, तो मेरी फ्रेंचाइजी कौन लेगा। तो आपको जान के आश्चर्य होगा कि सारे ब्रांड्स आज फ्रेंचाइजी में काम कर रहे हैं। अच्छा, दूसरा, मान लीजिए आपका ब्रांड है भी और आपको लगता है यार मेरा सारा का सारा फोकस जो है प्रोडक्शन में लगा रहता है, तो भाई प्रोडक्शन छोड़ के ना मार्केटिंग पर भी फोकस करो। छोड़ के का मतलब उसको बंद नहीं करना, छोड़ के का मतलब जो प्रोडक्शन हो रहा है अपने जैसे मैनेजर हायर करो, अपने जैसे लोग अपॉइंट करो, सेकंड लीडरशिप पर काम करो। स्मॉल स्केल बिजनेस ओनर की सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, उसके पास सेकंड लीडरशिप नहीं है जो उसके ब्याह पर उसके जैसा काम उसके लिए कर सके। जिस दिन आपने सेकंड लीडरशिप जनरेट करना शुरू कर दिया, उस दिन आपके लोग आपका काम व्यवस्थित करेंगे, और जिस दिन आपके लोग आपका काम व्यवस्थित करेंगे तो आप फ्री हो जाएंगे। और जितना ज़्यादा एक बिजनेस ओनर फ्री होता है ना, उतना ज़्यादा उसका माइंड। वो एक कहावत सुनी ना आपने कि खाली दिमाग शैतान का घर, ये किन लोगों के लिए? जो बदमाश कैटेगरी के हैं। लेकिन खाली दिमाग ग्रोथ का घर भी होता है। किसके लिए? जो एक बिजनेस ओनर है। खाली दिमाग होगा तभी तो सोच पाएंगे कि यार इस शहर में भी मुझे business करना है, यार ये वाला प्रोडक्ट भी मुझे ऐड करना है, ये वाली सर्विसेज भी ऐड करनी है, सेल्स को मैं और कैसे बढ़ा सकता हूँ, नई सेल्स टीम कैसे हायर कर सकता हूँ, एआई सिस्टम का इस्तेमाल करके business को कैसे बढ़ा सकता हूँ। तो ज़रूरत है आपको खाली रहने की। और वैसे भी बहुत से लोग ना उछलते रहते हैं कि यार हमने तो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बना ली, हमारी कंपनी तो प्राइवेट लिमिटेड है। भैया नाम के लिए वो प्राइवेट लिमिटेड है, अगर सच में देखा जाए तो आप वैसी सोल प्रोप्राइटरशिप की तरह ही काम कर रहे हो जैसे पहले कर रहे थे। सिर्फ अंतर ये हो गया है कि आपने दुनिया की नज़र में प्राइवेट लिमिटेड बना ली, आप और आपकी वाइफ उसमें डायरेक्टर हैं, आपका ब्रदर, आपके फादर, आपकी मदर, कोई भी फैमिली मेम्बर उसमें डायरेक्टर हैं, बाहर के लोग आपके पास हैं नहीं जो आपको काम करने का तरीका बताएं, ना उनका कैपिटल वहाँ लगा हुआ है। तो काम आप उसी ढर्रे से कर रहे हो जैसे पहले करते आ रहे हो। तो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में आपकी जो पोस्ट होती है ना वो होती है डायरेक्टर, निर्देशक, कि आप इस कंपनी के निर्देशक हैं। और निर्देशक का काम काम करना नहीं होता, निर्देशक का काम होता है निर्देश देना, आदेश देना, चीज़ों के बारे में गाइडलाइंस जारी करना। आप क्या कर रहे हैं? आप सेल्स को देख रहे हैं, आप मार्केटिंग को देख रहे हैं, आप प्रोडक्शन को देख रहे हैं, आप ऑपरेशन को देख रहे हैं, आप business की प्रॉब्लम्स को देख रहे हैं, आप अपने क्लाइंट के लीड को फॉलो कर रहे हैं। तो भाई ज़िंदगी में कभी तरक्की होने वाली नहीं है। हर काम का एक सिस्टम डेवलप करो, उस सिस्टम के आधार पर लोगों को अपॉइंट करो और अपने लिए काम ढूंढो कि मुझे क्या काम करना है। मेरा काम होगा आगे ग्रोथ का, चाहे मैं कैसे भी ग्रोथ करूं, चाहे ऑनलाइन जाकर करूं, चाहे business में नए पार्टनर्स लाकर करूं, नई इन्वेस्टमेंट लाकर करूं, नया इंफ्रास्ट्रक्चर लगाकर करूं, नया सेल्स करके करूं, नया वॉल्यूम जनरेट करके करूं। भाई कुछ भी करो, अपने business को सिस्टमेटिक करो। जो व्यक्ति अपने business को सिस्टमेटिक नहीं करेगा, उसी के सामने उससे छोटे बिजनेसेस कई गुना बड़े होते हुए उसको दिखाई देंगे और फिर वो कहेगा अरे ये ये कल का बच्चा, इसने तो मेरे सामने business शुरू किया था, आज इसका बड़ा नाम हो गया, इसकी किस्मत बहुत अच्छी है। ये रोना सब रोते रहते हैं कि इसकी किस्मत बहुत अच्छी है, इसे लोग बढ़िया मिल गए। तो भाई आपको क्यों नहीं मिल रहे? क्योंकि आपको ये पता ही नहीं कि बढ़िया लोगों को कैसे ढूंढना है, कैसे हायर करना है। तो जब तक आप अपने business को सिस्टमेटिक नहीं करेंगे, अपने विजन को क्लियर नहीं करेंगे, अपने माइंडसेट को ग्रोथ के लिए तैयार नहीं करेंगे ना, तो कभी भी आपकी ग्रोथ होने वाली नहीं है। उसके लिए ज़रूरी है फ्री टाइम निकालना। और दुनिया में सारे बिजनेस ओनर स्मॉल स्केल वाले एक ही काम को लेकर होते रहते हैं, साला टाइम ही नहीं है, टाइम ही नहीं है, टाइम ही नहीं है। तो मैं पूछता हूँ सुबह छः बजे से आठ बजे तक आप क्या करते हैं? कुछ नहीं करते ना, सो रहे होते हैं दहाड़ के। साढ़े आठ नौ बजे उठते हैं, फिर आराम से तैयार होते हैं, फिर अपने ऑफिस जाते हैं, कभी गए तो गए, नहीं गए तो नहीं गए, मज़े से काम कर रहे हैं आप, जितना हो जाए उतना बढ़िया है, है ना। पैसा आपके पास बचता नहीं है, क्यों? क्योंकि सारा पैसा आप घर ले जाते हैं और जब घर से लाना होता है, ज़रूरत पड़ती है business में, तो एक डायलॉग मारते हैं, अरे यार इस महीने तो पैसा घर से लग गया। आपका घर तो खदान है ना पैसे की।
वहाँ तो आपने मतलब दादाजी परदादाजी के पैसे गड़े हुए थे, वो निकाल निकाल के आप ला रहे हैं, तो ऐसा तो है नहीं। इसीलिए ज़रूरत है फंड के मैनेजमेंट को समझना, फाइनेंस के मैनेजमेंट को समझना, मनी के इनफ्लो और आउटफ्लो को समझना, कैश मैनेजमेंट को समझना। जब आप ये चीज़ें समझेंगे तो business सिस्टमेटिक होगा। और अपने business में गुरु चाणक्य की बात को ध्यान में रखो, ऐसे लोगों को लाओ जो आपकी काबिलियत में इजाफा करें, कंसल्टेंट्स को हायर करो। अगर आपको business से संबंधित कोई भी कंसल्टिंग चाहिए ना, तो मेरी टीम को कांटेक्ट करो, मेरी टीम आपको गाइड करेगी कैसे मुझसे मिलकर सही तरीके से बात हो सकती है, business में क्या क्या सिस्टम डेवलप हो सकता है और डेवलप करने में मैं कैसे हेल्प कर सकता हूँ। क्योंकि मैंने रियल लाइफ एग्जाम्पल सेट किया है। और रियल लाइफ एग्जाम्पल क्या है? कोचिंग इंस्टीट्यूट से technical education institute, technical education institute से पूरे इंडिया में फ्रेंचाइजी इंस्टीट्यूट, पूरे इंडिया में फ्रेंचाइजी इंस्टीट्यूट बनाने के बाद मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी जो स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन बनाती है, आज पूरे इंडिया में मेरे शोरूम्स हैं, डीलर्स हैं, डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं, फ्रेंचाइजी हैं, इसके अलावा हम एक्सपोर्ट करते हैं। तो ये कैसे संभव हो पाया? लोगों की वजह से। जब आप लोगों को हायर करने की क्षमता जान जाएंगे तो आप ग्रोथ करेंगे। मैं आपको सब कुछ बताने के लिए तैयार हूं, बशर्ते आपके मन में विश्वास हो कि yes I can do everything. अगर आपको अपने ऊपर विश्वास है ना, तो मेरी टीम को कांटेक्ट करो, वो आपको बताएगी कैसे मैं आपकी हेल्प कर सकता हूं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।